थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं कि टैक्सेशन के मोर्चे पर क्या कुछ हुआ है। आइए देखते हैं कि टैक्सेशन के लिहाज से इस बजट में क्या कुछ बड़े फैसले लिए हैं वित्त मंत्री ने साल 2023-2024 के लिए।
बजट से सबसे ज्यादा आम आदमी की ओर से इनकम टैक्स में छूट की आस और मांग होती है। वित्त मंत्री ने इस बार करदाताओं को निराश नहीं किया और मिडिल क्लास को बजट में वर्षों बाद बड़ा तोहफा दिया है। वेतन भोगियों को बड़ी राहत देते हुए उन्होंने आयकर में छूट की सीमा बढ़ाने का ऐलान किया। इसके साथ ही अब सात लाख रुपए तक की सालाना आय वालों को कोई टैक्स नहीं देना होगा। साथ ही वित्त मंत्री ने टैक्स स्लैब में भी बदलाव का ऐलान किया है।
I had introduced in the year 2020 the new personal income tax regime with six income slabs starting from 2.5 lakh. I propose to change the tax structure in this regime by reducing the number of slabs to five and increasing the tax exemption limit to 3 lakhs.
हालांकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने यह भी साफ कर दिया कि करदाताओं को ये जो राहत दी गई है ये उन्हीं लोगों के लिए है जो वित्त वर्ष 2023-24 में नया इनकम टैक्स सिस्टम चुनेंगे। पुराना टैक्स सिस्टम लेने वाले टैक्स पेयर्स पहले जैसे ही टैक्स देते रहेंगे। नया टैक्स सिस्टम चुनने वालों के लिए कर छूट की सीमा सात लाख रुपए कर दी गई है। पहले ये सीमा पांच लाख रुपए थी। नए टैक्स सिस्टम में पहले किसी तरह की छूट नहीं थी, लेकिन अब इसमें भी पचास हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन भी शामिल कर लिया गया है, यानी साढ़े सात लाख रुपए तक की सैलरी पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। पुरानी व्यवस्था में किसी तरह का बदलाव नहीं किया गया है और उसमें छूट जारी रहेगी। बदली हुई टैक्स की दर को अगर आसान भाषा में समझें तो नई व्यवस्था के तहत टैक्स स्लैब में छूट के ऐलान के बाद अब व्यक्तिगत आयकर की नई टैक्स दर के मुताबिक तीन लाख रुपए तक टैक्स की दर शून्य रहेगी। तीन से छह लाख रुपए तक पांच फीसद, छह से नौ लाख रुपए पर दस फीसद, नौ से बारह लाख रुपए पर पंद्रह फीसद, बारह से पंद्रह लाख रुपए तक बीस फीसद और पंद्रह लाख से ऊपर तीस फीसद टैक्स लगेगा। वित्त मंत्री ने बताया कि नई टैक्स व्यवस्था में नौ लाख रुपए की वार्षिक आय वाले किसी व्यक्ति को केवल पैंतालीस हजार रुपए का भुगतान करना होगा, जो कि उसकी आय का केवल पांच फीसद है, जबकि अभी उसे ये साठ हजार रुपए का टैक्स देना पड़ रहा है। यानी नौ लाख तक की आय वाले को पंद्रह हजार रुपए की बचत होगी, जो कि करीब पच्चीस फीसद है। इसी तरह पंद्रह लाख रुपए की आय वाले किसी व्यक्ति को केवल डेढ़ लाख रुपए या उसकी आय के दस फीसद भुगतान करना होगा, जबकि अभी उसे एक लाख सत्तासी हजार पांच सौ रुपए टैक्स देने होंगे। यानी उसे अब सैंतीस हजार रुपए कम देने होंगे या फिर बीस फीसद की कमी होगी। फिलहाल इनकम टैक्स रिटर्न भरने के दो ऑप्शंस हैं। एक अप्रैल 2020 को नया ऑप्शन दिया गया था। सरकार ने नए टैक्स रिजीम को डिफॉल्ट ऑप्शन करार दिया है।
We are also making the new income tax regime as the default tax regime. However, citizens will continue to have the option to avail the benefit of the old tax regime.
लेकिन पुराना सिस्टम अभी जारी रहेगा और जो लोग इसे चुनना चाहें वो इसे चुन सकते हैं। अगर आप पुराना टैक्स रिजीम चुनते हैं तो आपको नई राहत नहीं मिलेगी। पुरानी व्यवस्था में आपको अपने निवेश के लिए सारे डॉक्यूमेंट देने होंगे और पुराने टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स देना होगा। वित्त मंत्री ने बताया कि देश में वर्तमान कर की दर बयालीस दशमलव सात चार फीसद है, जो दुनिया में सबसे अधिक है। बजट 2023 नई कर व्यवस्था में उच्चतम सरचार्ज दर को सैंतीस फीसद से घटाकर 25 फीसद करने का प्रस्ताव करता है। इसके परिणाम स्वरूप अधिकतम कर की दर उनतालीस फीसद तक कम हो जाएगी। अप्रत्यक्ष करों की बात की जाए तो कुछ खास सिगरेटों पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिकता शुल्क को संशोधित करते हुए उसमें लगभग 16 फीसद की वृद्धि करने का प्रस्ताव किया गया है। इससे सिगरेट और महंगी होगी। इसके अलावा चांदी पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाई गई है, जिससे चांदी कुछ महंगी होगी। बजट में सोने और प्लैटिनम से बने सामानों पर सीमा शुल्क में वृद्धि की गई है। वहीं चांदी से निर्मित डोरे, बार और सामानों पर आयात शुल्क में वृद्धि की गई है। टीवी पैनल के ओपन सेलों के पुर्जों पर बेसिक सीमा शुल्क को घटाकर ढाई फीसद करने का प्रस्ताव है, जिससे टीवी सस्ती होगी। मोबाइल फोनों के कुछ एक पुर्जे और कैमरा लेंसों के आयात पर बेसिक सीमा शुल्कों में राहत दी गई है, जिससे ये सस्ते होंगे। लिथियम आयन बैटरी सेलों पर रियायती शुल्क को एक और वर्ष के लिए जारी रखना होगा, जिससे इलेक्ट्रिक कार भी सस्ती होगी। लैब निर्मित हीरे के सेट्स पर कस्टम ड्यूटी में छूट दी गई है। रबर पर भी ड्यूटी कम की गई है। इससे खिलौने, साइकिल, ऑटोमोबाइल सस्ते होंगे। Bureau report, DD news.
चलिए फिर इस चर्चा की शुरुआत करते हैं और ऑडियंस के लिए भी बिल्कुल मैदान खुला हुआ है, आप जो भी सवाल करना चाहें बिल्कुल।